नमस्कार सभी, आज हम अपने कारखाने और मशीनरी प्रबंधन के बारे में चर्चा करने जा रहे हैं। ये हमें उत्पादों को अधिक सुचारू रूप से स्थानांतरित करने और अधिक कुशलता से काम करने में मदद करता है। हम निम्नलिखित क्षमताओं के साथ बाजरा नूडल्स निर्माण संयंत्र स्थापित करने पर ध्यान केंद्रित कर रहे हैं। पाँच सौ से हजार वर्ग फुट के क्षेत्र के साथ प्रतिदिन एक सौ तीस किलोग्राम का एक छोटा आकार का कारखाना। एक हज़ार से पंद्रह सौ वर्ग फुट के क्षेत्र के साथ प्रतिदिन दो सौ किलोग्राम का एक मध्यम आकार का कारखाना। सबसे पहले हम कच्चे माल के प्रवेश और भंडारण से शुरू करते हैं। आसानी से उतारने के लिए कच्चे माल के भंडारण के लिए प्रवेश द्वार के पास एक क्षेत्र निर्धारित करें। फिर आटे की चक्की डालें। इसका उपयोग बाजरे के अनाज को आटे में बदलने के लिए किया जाता है। इसके बाद एक मिक्सिंग मशीन रखें, नूडल्स बनाने के लिए सामग्री को मिलाने के लिए। इसके बाद आप नूडल्स एक्सट्रूडर और कटिंग मशीन का हिस्सा भी डालें। बे जायगाया गुण देखो नूडल्स महर होयो। काटने की मशीन के बाद बॉयलर और स्टीमर मशीन रखें। ये मशीनें गैस सिलेंडरों के साथ भाप के माध्यम से नूडल्स को आंशिक रूप से पकाती हैं। इसके बगल में एल्यूमिनियम हीटिंग मशीन और बक्से होने चाहिए। ये स्थान संरक्षण के लिए नूडल्स से नमी निकालता है। इस मशीन को रखने के लिए एक कमरे की व्यवस्था की जानी चाहिए। इसके बाद आप वजन मशीन, इस क्षेत्र का उपयोग मोटे अनाज के नूडल्स को कुलियों के साथ ग्राम वाइज से किलोग्राम वाइज तोलने के लिए करते हैं। उसके बाद आप पैकिंग मशीन डालें। इस मशीन का उपयोग नूडल्स की पैकेजिंग के लिए किया जाता है। श्रमिकों द्वारा पैकेजिंग पूरी करने के बाद निकास के पास तैयार उत्पाद के भंडारण और वितरण के लिए एक क्षेत्र स्थापित करें। तैयार उत्पादों को स्टोर करने के लिए शेल्विंग इकाइयों या पैलेट का उपयोग करें, जो आसान पहुंच और शिपिंग के लिए व्यवस्थित है। इन सभी कारकों पर विचार करके आप कुशलता से बाजरा नूडल्स का उत्पादन कर सकते हैं और व्यापार कोच चैनल की सदस्यता ले सकते हैं।